अगर कोरोना की वज़ा से दुनिया के जादातर हिस्तों में लोकडाउन लगा था लेकिन अब स्नेल यानी घोंगे की वज़ा से भी एक खास शहर को क्वरंटीन कर दिया गया है इस लोकडाउन के तहट लोगों की आवा जाही पर रोक नहीं है लेकिन कुछ खास सामान को ले जाने पर रोक रहेगी अमेरिका के फ्लॉरिडा में आखिर घोंगे से इतनी धहशत क्यों हैं आप इस रिपोर्ट में देखिए इसे आप स्नेल या खोंगा के नाम से जानते हैं शायद ही कोई इनसान खोंगा को देख कर डरता होगा लोग इसे हाथों में उठा लेते हैं और कई जगों पर लोग इसे खाने के तौर पर भी इस्तिमाल करते हैं लेकिन अमेरिका के फ्लॉरिडा में खोंगा की वज़े से दहशत है। वज़े यहां मिल रहे खोंगा का विशाल आकार है। रिपोर्ट के मुताबिक फ्लॉरिडा में 8 हिंच के खोंगा मिल रहे है। अब तैशत ऐसी है कि पूरे कस्पे को दो साल के लिए क्वारंटीन कर दिया गया है अब दर की पूरी भज़र समझी घूंगा की ये प्रजाती मूल रूप से अफरीका में पाई जाती है इसमें पाई जाने वाले जीव इंसानों को कमभीर तौर से विमार कर सकते हैं ये घूंगा वेनिंजाइटिस विमारी फैला सकते हैं दिमाग पर असर करने वाली ये विमारी जान लेवा होती है अब लोगों को बचाने के लिए लॉकडाउन जैसे नियम कायदे बनाए गए हैं अब लोग सडकों पर घूम तो सकते हैं लेकिन मिट्टी, बौधे, निर्मान, सामगरी जैसी चीजें तापा शेहर से बाहर नहीं ले जा सकते घूंगे बौधों के नीचे मिट्टी और कंक्रीट में रहना पसंद करते हैं अब अमेरिका को इससे बुक्ती के लिए लाखों डॉलर खर्च करना होगा ब्यूरो रिपोर्ट दीवी नाइन भारतवर्च